आज हम आपको layout tab के break option के अंतरगर्द सभी options की जानकारी दे रहे हैं MS Word 2019 में आप देखेंगे layout tab के अंतरगर्द आपको एक option दिखाई देगा break option जिसमें आपको दो बार्ट दिखाई देंगे जिसमें पहला option है आपका page break और दूसरा आपका section break page break की साइधा से आप MS Word document के किनी दो pages के बीच में break लगा कर उन्हें अलग-अलग हिस्तों में बाढ़ सकते हैं और section break से word document के pages को या फिर pages में लिखे text को अलग-अलग sections में बाढ़ सकते हैं हम आपको बताना चाहेंगे कि page break लगाने के बाद भी document के अलग हुए हिस्तों में अलग-अलग formatting संभव नहीं है जबकि section break लगाने के बाद document के अलग हुए हिस्तों में अलग-अलग formatting की जा सकती है तो चलिए हम आपको what document में page break और section break का उप्योग करके बता देते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को like करें, comment करें, share करें, subscribe करें और bell icon को जरूर दबाए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं layout tab के break option पर जैसी हम click करेंगे तो आप देखेंगे यहापर हमारे सामने दो part आपको दिखाई देगे सबसे पहले आपको part दिखाई देगा page break का और दूसरा आपको दिखाई देगा यहाँ पर section break का तो सबसे पहले हम पहला वाला option clear कर लेते हैं page break में आप देखेंगे आपारे सामने यहाँ पर तीन option आपको दिखाई देखेंगे इन तीनों option को समझाने के लिए आप देखेंगे हमने यहाँ पर एक document को insert किया हुआ है इसे और अच्छे से समझने के लिए हम इस पर page number को insert कर लेते हैं तो इसके लिए हम चले जाते हैं insert tab के अंदर यहाँ से चले जाते हैं हम लोग page number पर यहाँ पर आपको लेना है top of page और यहाँ से हम plane number 2 को select कर लेते हैं plane number 2 को select करने के बाद आप देखेंगे हमारे पास जितने भी pages होंगे उन सभी pages के ओपर यहाँ पर page number insert हो चुका है page number को insert करने के बाद हम यहाँ पर इसके view को बदल लेते हैं तो इसके लिए हम view tab पर जाते हैं और यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा multiple pages का इस पर आपको click कर देना इस पर जैसे हम click करेंगे तो आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर page number 1 page number 2, page number 3 दिखाई दे रहा है और नीचे की तरफ अगर आप देखेंगे तो इसमें आपको multiple pages यहाँ पर आपको दिखाई दे इसके बाद हम चले जाते हैं आपने उसी section पर वापस से page layout पर जाने के बाद यहाँ पर आप page break में देखेंगे सबसे पहला option आपको दिखाई देगा break का तो इस option का use कैसे किया जाता है मान लीजिए कि हमारे पास page 1 पे जो भी document है मैं चाहता हूँ कि page number 1 की जो दो paragraph है इनको छोड़ कर बाकी के जितने भी paragraph हैं ये सभी paragraph shift हो जाए page number 2 पर तो उसके लिए आपको क्या करना है यहाँ पर जहां से आपको paragraph को shift करना है वहाँ पर आपको एक बार click कर देना है यहाँ पर जैसे आप click करेंगे click करने के बाद आपको break value option पर जाना है और यहाँ पर आपको use करना है page break तो आप देखेंगे आपका यहाँ पर पूरा page blank हो जाएगा और आपका पूरा data यहाँ पर page number 2 पे shift हो जाए इसको आपको वापस से अगर इसी page पर shift करना है तो आपको क्या करना है आपको यहाँ पर starting में click करना है जहां से आप इसको वापस से यहाँ पर लाना चाहते हैं और उसके बाद अपने keyboard से आपको backspace प्रेस कर देना है दो बार जैसे आप backspace प्रेस करेंगे तो आपका पूरा पूरा data वापस से यहाँ पर adjust चुजाए इसके बाद हम बात करते है next option की यहाँ पर आप देखेंगे next option आपको दिखाई देगा column break तो column break करने के लिए सबसे पहले हमें पूरे data को column में convert करना पड़ेगा तो यहाँ पर आप देखेंगे just bugle में आपको column का एक option दिखाई देगा इस option पर जाने के बाद हम यहाँ से two column को select करते हैं two column को select करने के बाद आप देखेंगे हमारा पूरा का पूरा matter यहाँ पर column में convert हो चुका है अब हम यह चाहते हैं कि page number 1 में जो हमारे सबसे last का paragraph है इस paragraph को हम page number 2 पे shift करना चाहते हैं तो इसके लिए भी आपको same भई काम करना होगा आपको जहां से paragraph को shift करना है आपको वहाँ पर click कर देना है click करने के बाद आपको break for your section पर जाना है break section पर जाने के बाद यहाँ से आपको column को select करना है column पर जैसे आप click करेंगे तो आप देखेंगे आपका वह matter यहाँ से shift हो करके दूसरे नमबर पेज के परग्राफ पर यहां पर पहुँच चुका है और इसको वापस से आपको यहां पर लाना है तो यहां तो आप Ctrl Z कर सकते हैं और यहां तो फिर आप Backspace यहां पर प्रेस कर सकते हैं जैसे आप Backspace प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे आपका वो जो डॉक्यमेंट पेज नमबर दो पे शिफ्ट हुआ था वो वापस से आपके पेज नमबर बन पर अर्जिस्ट हो जाएगा इसके बाद नेक्स अप्शन की अगर हम बात करें तो यहां पर आप देखेंगे आपके सामने है टेक्स्ट वैपिंग टेक्स वैपिंग का यूज़ करने लिए सबसे पहले हम सभी डोक्यमेंट को वापस से करने के बाद हमारा डोक्यमेंट नॉर्मली जैसा था वैसा है आपको फिर से दिखाई देगा इसके बाद आपको जाना है यहां से इंसिट तैप के अंदर और यहां से आपको जाना है picture बाले option पिक्चर option पर आप देखेंगे आपके सामने यहां पर दो option आपको दिखाई देंगे इस device और online pictures का तो दोलोगी तबाम से आप यहां पर picture insert कर सकते हैं तो इसकी लिए हम यहां पर this device को यहां पर select करेंगे इस device को जैसे हम यहाँ पर select करेंगे तो यहाँ से हम कोई भी picture insert कर लेते हैं माली जै हमने यहाँ से इस picture को यहाँ पर select किया और यहाँ पर इसे insert कर लेते हैं जैसे हम picture को यहाँ पर insert करेंगे तो आप देखेंगे आपारे proper full size में आपके सामने यहाँ पर दिखाई देगा इसको हम यहाँ से corner से पकड़ करके छोटा कर ले इसके बाद हम यहाँ पर wrap text पर चले जाते हैं और wrap text से हम यहाँ पर tight वाले format को select करते हैं tight wrap format जैसे हम select करेंगे तो आप देखेंगे हमारी जो picture है वो यहाँ पर जहाँ पर भी अगर मैं इसे move कर रहा हूँ तो यह automatically अपने लिए space बनाता चला जा रहा है मैं इसको थोड़ा सा zoom करके आपको दिखा देता हूँ अब मैं इस image को जहाँ पर भी move करूँगा यह अपने आप अपना space बनाता चला जा रहा है अब मैं चाहता हूँ कि हमारा जो paragraph आपको दिखाई दे रहा है यह पूरा का पूरा paragraph नीचे की तरफ shift हो जाए और picture के दोनों तरफ कोई भी text यहाँ पर नजर ना आए तो उसके लिए आपको क्या करना है तो जहां से आप text wrapping का use करना चाहते हैं वहां पर आपको एक बार जाकर क्लिक करना होगा वहां पर क्लिक करने के बार को जाना है break वाली option पर break option पर जाने के बाद आपको यहां पर दिखाई देगा text wrapping जैसे आप इस पर दीख करेंगे तो आप देखेंगे आपका वो पूरा का पूरा text तो यहां से right side में आपको दिखाई दे रहा था वो पूरा का पूरा text यहां पर नीचे की तरफ adjust हो जाएगा इसके बाद आप अपने image को जहां भी move करेंगे मालिज अगर आप किसे उपर move करते हैं तो यह automatic यहां पर adjust हो रहा है किसी भी text को adjust नहीं करेगा तो इस तरीके से आप break section के आप उपर वाले format का use कर सकते हैं इसके बाद हम बाद करते हैं यहां पर section break की तो section break का use करने के लिए हम पूरे document को वापस से वैसा बना लेते हैं जैसा यह पहले था section break के लिए हम सबसे पहले यहां पर वापस से break वाले option पर जाते हैं और यहां पर आपको दिखाई देगा next page का एक option next page का जो option है और यहां पर आपको जो page का जो option है लगबग दोनों का काम सेम है लेकिन छोटा सा फर्क है जैसे माल लीजिए हमने page break यूज किया था और page break यूज करने के बाद हम अपने किसी भी data को वापस से अगर उसी page पर shift करना चाते हैं तो backspace की मदब से हम उसको shift कर सकते हैं जैसे माल लीजिए हम यहां पर page number one के दो paragraph को छोड़ करके तीसरे paragraph पर यहां पर click करते हैं और click करने के बाद यहां पर break option में section break के next page option पर click करते हैं जैसे हम इस पर click करेंगे तो आप देखेंगे हमारा पूरा का पूरा matter वापस से यहां पर shift हो गया है और अगर आप यहाँ पर backspace का यूज़ करेंगे तो यह matter आपका वापस से इस page पर adjust नहीं होगा लेकिन इससे पहले वाले case में हमने आप page break का यूज़ किया था जिसके अंदर अगर आप backspace यूज़ करते थे पूरा का पूरा आपका जो भी matter था वो आपके इस page पर वापस से adjust हो जाता था बट section break में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है बट section break में अगर आपने किसी भी paragraph को break किया है तो वापस से वो इस page पर adjust नहीं हो पाएगा इसके लिए आपको या तो control Z का यूज़ करना होगा और या तो फिर आपको पूरे matter को यहां से cut करके वापस से यहां पे paste करना होगा तो इस तरीके से आप break option के section break के next page वाले option को use कर सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं यहां पर continuous view continuous break कैसे लगाए जाता है सबसे पहले हम बात करते हैं कि continuous break लगा है क्यों जाता है continuous break तब आपका use किया जाता है जब आप same document के same pages पर अलग-अलग formatting यूज़ करना चाहते हैं जैसे माल लीजी हम यहाँ पर पहले document पो वापस से normal कर लेते हैं जैसा यह पहले था अब माल लीजी हम यह चाहते हैं कि page number one के दो paragraph को छोड़ करके नीचे के जो दो paragraph हमें दिखाई दे रहे हैं इन दोनों ही paragraph को मैं column में divide करना चाहता हूँ बट जैसी मैं column पर जाकर कि यहाँ पर two column को select करूंगा तो आप देखेंगे हमारा पूरा का पूरा document यहाँ पर column में divide हो जाएगा लेकिन हमें क्या करना था हमें शिरुवात के जो दो paragraph है इनको छोड़ करके बाकी के जो दो paragraph है इनको column में divide करना था इसके लिए पहला option तो यह है कि आप इस matter को select करके column को select करके यहाँ से आप two column को जैसे select करेंगे आप देखेंगे आपके जो दो दो paragraph है वो यहाँ पर column में divide हो जाएगे लेकिन अगर आप इसी तरीके से आप इसके बीच में किसी तरीके की कोई और फ्रमेटिंग करना चाते हैं जैसे महलेज जब watermark लगाना चाते हैं या किसी तरीके का कोई भी extraATHAN formิटिंग करना चाते हैं तो उसके लिए हमें आपर continuous break लगाना होगो तो continuous break लगाने के लिए हम यहाँ पर सिरुफात में करेंगे जहां से हमें continuous break लगाना है और इसके बाद हम जाएंगे breaks वाले option पर और यहाँ पर continuous को select करेंगे continuous break लगाने के बाद आप देखेंगे आपर हमारा continuous break लग चुका है नीचे की तरफ जहां तक आपको continuous break लगाना हूं वहाँ पर आपको फिर से click करना है और यहाँ से आपको वापस से break वाले option पर जा करके हैं आपर continuous break को वापस से click कर देदा है तो आप देखेंगे हमारा यहाँ से दो paragraph में यहाँ पर continuous break लग चुका है अभी आप देखेंगे हमें यह continuous break दिखाई नहीं दे रहा है तो इसे देखने के लिए आप क्या करेंगे Home tab पर जा करके यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा Show height का इस पर जैसे आप click करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको section break दिखाई देगा आपको यह पता चल जाएगा कि इन दोनो paragraph में यहाँ पर section break लग चुका है तो फिलाल अभी हम इसे यहाँ से पता लेते हैं और अब इस paragraph पे हम किसी भी तरह की कोई भी फॉर्वेटिंग कर सकते हैं जिसका effect बाकी के किसी भी document पर नहीं पड़ेगा तो जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर click किया और हम इसे same two column में divide करना चाते हैं तो अभी हमने matter को यहाँ पर select नहीं किया है हमने सिर्फ इस paragraph पर click किया है और यहाँ से जाएंगे layout tap पर और यहाँ पर column को select करेंगे जैसे हम यहाँ पर two या three column कुछ भी select करेंगे तो आप देखेंगे वही section हमारा यहाँ पर column में divide हो जाएंगे तो इस तरीके से आप layout tap की continuous break का यहाँ पर use कर सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर even page और odd page की जैसे की even number की अगर हम बात करें तो वो basically हमारे होते हैं 2468 और अगर हम odd pages की बात करें तो वो होते हमारे 1357 तो यहाँ पर even और odd page का किस तरीके से section यूज किया जाता है यानि किस तरीके से इसका break किया जाता है मैं आपको practically समझाता हूँ जैसे माल लीजे हमारे पास अभी page number 1 आपको दिखाई दे रहा है page number 2 आपको दिखाई दे रहा है और यहाँ पर हम यूज करेंगी even page even page पर जैसे हम click करेंगी तो जहाँ पर हमने click किया था वहाँ का पूरा का पूरा matter उट करके यहाँ next page पर shift हो गया है और आप देखेंगे दो के बाद यहाँ पर आपको page number दिखाई दे रहा है वो आपको 4 number का page यहाँ पर दिखाई दे रहा है यानि कि page number 3 यहाँ पर आपको अभी represent नहीं हो रहा इसी तरीके से अगर आप odd का यूज करना चाहते है तो जैसे माल लीजिए यहाँ पर अभी हमें 5 number का page आपको दिखाई दे रहा है तो इसके लिए आप यहाँ पर odd option का यूज करेंगे तो इसके लिए हम यहाँ पर जहाँ से इसको break करना चाहते हैं हम आपर इसको click करेंगे click करने के बाद breaks वाले option पर जाएंगे और यहाँ से हम odd page को पर click करेंगे odd page पर जैसे हम click करेंगे तो आप देखेंगे आवारा नीचे का जितना भी मैटर था वो यहाँ से shift हो गया page number 7 पर और 5 number के बाद आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर 7 number का page आपको दिखाई देगा यहाँ पर 5 number है और यहाँ पर हमे 7 number का page यहाँ पर दिखाई देगा तो इसके रहे हम यहाँ पर जैसे नीचे से next page पर क्लिक करेंगे तो next page पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे हमारे 3 number का जो page आपको दिखाई देगा वो यहाँ पर विल्कुल blank आपको दिखाई दे रहा है तो इस तरीके से आप अपने document में even number और odd number pages को यहाँ पर insert कर सकते हैं हम skip दबा कर वापस से अपने document पर पहुँच जाते हैं अब मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे माल लीजे हमने इस पूरे document में बहुत सारे section breaks वगर आप यूज किया है और उन सभी breaks को अगर आप यहाँ से remove करना चाते हैं अटाना चाते हैं तो उसे आप किस तरीके से कर सकते हैं तो सबसे पहले हम home tap पर जाएंगे यहाँ से show और height पर click करेंगे show और height पर जैसे हम click करेंगे तो उसके लिए आपको home tap पर जाना है और यहाँ से आपको replace वाले option पर यहाँ पर click करना है replace option पर जैसे आप click करेंगे तो नीचे की तरफ आपको एक option दिखाई देगा more पर इस पर आपको click कर देना है इस पर जैसे आप click करेंगे किसी तरीके का कोई letter remove करना चाहते हैं paragraph marks remove करना चाहते हैं तो बहुत सारे options आपको यहाँ पर दिखाई देंगे तो हम basically यहाँ पर section break को remove करना चाहते हैं तो आप देखेंगे हमें यहाँ पर section break दिखाई दे रहा है हम इसको selected जैसे हम यहाँ पर section break को select करेंगे तो आप देखेंगे find what के अंदर हमारे section break का symbol आपके सामने यहाँ पर represent हो जाएगा और replace में आपको कुछ भी लिखने की जुरत नहीं है क्योंकि हम replace में यहाँ पर कुछ भी नहीं चाहते हैं और उसके बाद यहाँ पर आपको replace all document पर click करते हैं जैसे हम replace all document पर यहाँ पर click करेंगे तो आप देखेंगे आपके सामने यहाँ पर एक message आपको represent हो जाएगा जिसमें लिखा होगा कि all done we need six replacement यानि इसने छे replacement किया है यानि छे जगा पर आपका जो भी section break लगा हुआ था इसने उस सभी break को यहाँ से remove कर दिया तो इस तरीके से आप MS Word में section break लगा सकते हैं section break को remove यहाँ पर कर सकते हैं आप देखेंगे हमारे पूरे document में किसी भी तरीकी का कोई break आपको यहाँ पर दिखाई नहीं देगा क्योंकि आपने सभी breaks को यहाँ से remove कर दिया आशा करता हूँ आपको हमारे वीडियो पसंद आए अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को like, comment, share जरूर कीजेगा धन्यवाद